नमस्ते दोस्तों, मैं Ankur Arya आप सबका स्वागत करता हूं आपके अपने YouTube चैनल Satya Sanatan में। दोस्तों, आज का वीडियो समर्पित है उन सभी भाइयों के लिए जो बार-बार ये पूछ रहे हैं कि हमको नया साल मनाना चाहिए या नहीं मनाना चाहिए। दोस्तों, मनाएं किस तरीके से वो तो मुझे नहीं पता कि आप किस तरीके से मनाना चाहते हैं। यज्ञ हवन आदि हम प्रतिदिन ही करते हैं तो वो भी कर लीजिए, तो इस प्रकार से इसको सेलिब्रेट कीजिए। लेकिन जो लोग इस दिन शराब आदि पीते हैं, फूहड़पन दिखाते हैं, छोटे कपड़े पहनते हैं, देर रात तक जागते हैं, उन लोगों से सख्त आपत्ति हमको है, क्योंकि वो समाज में एक विषैला जहर पैदा कर रहे हैं। अब यदि हम इस नए साल के अस्तित्व को देखें तो भी यह किसी भी अंदाज से नया साल नहीं है। पहली चीज़ तो इस महीने में कुछ भी नया नहीं है। दूसरी चीज़, यदि हम इनके महीनों के नाम देखें तो उसके हिसाब से भी ये नया साल बिल्कुल भी नहीं है। आइए हम इस वीडियो में देखते हैं कि जनवरी से लेकर दिसंबर तक ये सारे के सारे नाम कैसे पड़े। एक दृष्टांत भी बहुत ज़्यादा प्रचलित है कि पहले रोमन लोग जो थे उनका महीना मार्च और अप्रैल में ही आरंभ होता था, लेकिन अंग्रेजों ने जानबूझ करके ज़बरदस्ती ये जनवरी से महीना को स्टार्ट किया है। और जो लोग अप्रैल यानी कि जो एक अप्रैल से पहले एक नया साल मनता था उनको मूर्ख कहना शुरू कर दिया और वहाँ से मूर्ख दिवस की शुरुआत हुई, ताकि उनको अपने ऊपर शर्मिंदगी महसूस हो और वो ज़बरदस्ती जनवरी को अपना नया साल मान ले। लेकिन अगर हम इनके नामों की तह में भी जाएं तो भी हम देखेंगे कि पहली चीज़ कि इनका भारतवर्ष से कोई संबंध नहीं लगता है। प्रथम दृष्टया जब हम शुरू से ऊपर से देखते हैं, जनवरी का नाम पड़ा है रोम के देवता जेनस के नाम पर। फरवरी का नाम रोम की ही एक देवी फेबर एरिया, जो कि संतानोत्पत्ति की देवी है, उसके नाम पर पड़ा है। मार्च का नाम जो पड़ा है वो रोम के युद्ध के देवता मार्स के नाम पर पड़ा है, क्योंकि सर्दियां खत्म हो जाती थी, मार्च में ही जाकर के वो अपने दुश्मनों के साथ में युद्ध आदि करते थे। अप्रैल लैटिन भाषा यानी कि रोम का ही ये शब्द है एस्पेरायर। एस्पेरायर का मतलब होता है शुरुआत और आरंभ। कहीं भी कोई भी चीज़ की जो नई शुरुआत होती है वो एस्पेरायर होती है, वहाँ रोम की भाषा में, लैटिन भाषा में। और वो जो मैंने कहानी आपको सुनाई थी वहाँ कहीं ना कहीं इसका लिंक यहाँ से जुड़ता हुआ हमको प्रतीत होता है और वो कहानी भी सच्ची लगने लग जाती है। इससे आगे हम बढ़े तो अप्रैल के बाद में मई। मई जो है रोम देवता मरकरी की माता, उनका नाम था मैया। मैया के नाम पर मई पड़ा है। अभी हमारे यहाँ पर भी माता को मैया ही कहते हैं। अभी ये माता को मैया और मैया उनका नाम और उसी से मई नाम जो पड़ा है, यही एक कॉम्बिनेशन आपको आगे भी मिलेगा। मई के बाद आता है जून। जून का नाम पड़ा है रोम के देवता जीएस की वाइफ जूनो के नाम पर। जून के बाद आता है जुलाई। जूलियस सीजर की मृत्यु और जन्म दोनों के दोनों ही इसी मंथ में हुई थी, इसलिए जूलियस सीजर के नाम पर पड़ा उनको सम्मान देने के लिए जुलाई।
अगस्त, अगस्त कैसे पड़ा है? अगस्टा सीजर, जो जूलियस सीजर का भतीजा था, उसके सम्मान में अगस्टा से बनाया है अगस्त। असली कहानी यहां से शुरू होती है जब हम आते हैं सितंबर के ऊपर। रोम की भाषा अर्थात लैटिन में सेप्टे का मतलब होता है सात, बर का मतलब होता है वहां, सात वहां। अब और भी आगे बढ़ते हैं तो हमको पता लगता है जब हम संस्कृत में पढ़ते हैं सप्त और लैटिन में पढ़ते हैं सेप्ट, सप्त सेप्ट। आगे बढ़ते हैं अक्टूबर। हम तो हिंदी में अक्टूबर पढ़ लेते हैं लेकिन लैटिन में वो अक्टूबर ही है। ऑक्ट का मतलब होता है आठवां, बर का मतलब वहां, यानी कि आठवां। नवंबर की तरफ बढ़ते हैं, वो होता है नवंबर। नवंबर का अर्थ होता है नौवां। और दिसंबर, डेसेम का मतलब होता है दस, बर का मतलब होता है वहां, यानी कि दिसंबर है दसवां। आपने देखा सप्त और सेप्ट, आपने देखा अष्ट और ऑक्ट, आपने देखा नवम और नवम, और आपने देखा दसम और डेसम। इस प्रकार से हमको पता लगता है कि संस्कृत क्योंकि सबसे प्राचीन भाषा है, उसका असर लैटिन शब्दों में भी आया। और यहाँ से अगर हम देखें कि दिसंबर जो है वो दसवां महीना है, इस प्रकार से फिर जनवरी और फरवरी क्रमशः ग्यारहवां और बारहवां महीना आते हैं, और इस प्रकार से मार्च, मार्च के आसपास का जो टाइम है वो बैठता है नया साल। लैटिन में इसी को ही मनाते थे अप्रैल, फर्स्ट अप्रैल से, सूर्य सिद्धांत के अनुसार से। तो दोस्तों इस प्रकार से मैंने आपको बताया कि इसका पूरा इतिहास क्या है। ये किसी भी प्रकार से नया साल बैठता ही नहीं है, ना तो वो प्रकृति की तरफ से ईश्वरीय ऐसी अनुकंपा भी हम पर नहीं बरस रही है, ऐसा कुछ नूतन चीज़ें नहीं है, ऐसी कुछ नई चीज़ें नहीं है जिसको देख करके हम खुशी मनाएं, वैसा भी कुछ नहीं है। चारों तरफ पतझड़ है, सूखा है, पेड़ों के ऊपर पत्तियां नहीं है, कोई बाहर नहीं निकल रहा है। अधिकतर लोग इस समय पर बाहर नहीं निकलते क्योंकि बीमार पड़ने का डर बना रहता है। और यदि हम नामों से भी देखें तो भी ये नया साल नहीं है। तो तर्क, तथ्य और प्रमाणों के आधार पर किसी भी हालत में यह नया साल नहीं है, लेकिन फिर भी यदि आप मनाना चाहते हैं तो यज्ञ आदि करें, गरीब बच्चों में, गरीब लोगों में कुछ भी अपने सामर्थ्य अनुसार कुछ बांटें, और ऐसे खुशियां हम कभी भी बांट सकते हैं, किसी भी दिन कुछ भी हम कार्य कर सकते हैं। ईश्वर की तरफ से हमें कोई भी रोक टोक नहीं है। हमारे लिए तो प्रत्येक दिन ही एक नया दिन है और नया साल है। ये वीडियो अगर आपको अच्छा लगे तो उसको सर्वाधिक शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। आप सबका बहुत बहुत धन्यवाद। सत्य सनातन वैदिक धर्म की जय। जय हिंद, वंदे।